तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बताऊंगा ऑयल और सीरम ये दोनों चीज अलग अलग चीजें हैं। लेंथ को स्मूथ और शाइन बनाता है, उससे काफी प्रोटेक्ट करता है सीरम। कि सीरम में होता है सिलिकॉन। सीरम यूज करिए सबसे बेस्ट है, बस आप लोग को यूज करने का तरीका पता होना चाहिए। ओके सो हेलो एवरीवन, आज मैं आप लोगों के लिए एक ऐसा डाउट क्लियर करने वाला वीडियो लेकर आया हूं जिसे कि बहुत ही बेसिक सा डाउट है लेकिन बहुत लोगों के मन में है। हम यूज करते हैं सीरम। जी हाँ, सीरम स्मूथनिंग के बाद या फिर ब्लो ड्राई के बाद या फिर जो भी हीट से रिलेटेड ट्रीटमेंट कराते हैं उसके बाद हमें उसे सीरम यूज क्यों करना है, किस लिए हम सीरम यूज करते हैं। तो आज इस वीडियो में पूरा सीरम के बारे में डिटेल दूंगा ताकि आप लोग के मन में जो भी डाउट हो पूरी तरह से क्लियर हो जाए। तो, तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बताऊंगा ऑयल और सीरम ये दोनों चीज अलग अलग चीजें हैं। जी हाँ, बहुत लोगों को सीरम नहीं पता, नहीं पता तो आज का वीडियो देखने से आपको पता चल जाएगा। तो ऑयल जो है वो हमारे रूट में मसाज करने के लिए होता है और जो सीरम है वो हमारे लेंथ के लिए होता है, जो कि हमारे लेंथ को स्मूथ और शाइन बनाता है और नरिशिंग मॉइस्चर वाला लुक देता है। और सबसे मेन बात, जब भी हम लोग बाहर जाते हैं तो जो सूरज की किरणें हमारे बालों को लगती है दोपहर की ज्यादा से ज्यादा, तो उससे हेयर काफी ज्यादा डैमेज होते हैं और जो बाहर धूल मिट्टी उससे काफी प्रोटेक्ट करता है सीरम, क्योंकि सीरम में होता है सिलिकॉन। सिलिकॉन जो कि हमारे हेयर्स पर एक प्लास्टिक टाइप का लेयर वाला एक लेमिनेशन दे देता है, इसीलिए सीरम सबसे बेस्ट है। अब मैं आप लोगों को बताऊं कि सबसे बेस्ट सीरम कौन सा है। तो सबसे बेस्ट सीरम बहुत सारे आते हैं, जैसे कि सबसे पहले स्ट्रिक्स हो गया या फिर लॉरियल हो गया, शोस्कॉफ हो गया, बहुत सारे कंपनी के आते हैं। तो आप लोग कोई भी सीरम यूज करिए सबसे बेस्ट है, बस आप लोग को यूज करने का तरीका पता होना चाहिए। तो चलिए इस वीडियो में आप लोग को यह भी बता देता हूं कि यूज कैसे किया जाए और किन किन बालों पर इसे हम ज्यादा यूज करेंगे तो एक अच्छा सा रिजल्ट आएगा। उसके पहले अगर आप लोग ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों वो जो सब्सक्राइब का रेड कलर का बटन है उसे क्लिक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि दोस्तों काफी ज्यादा मेहनत लगती है वीडियो बनाने में और आप लोग के लिए नॉलेजेबल वीडियो लाने में। तो प्लीज दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हाँ, लाइक जरूर करना। अगर नहीं लाइक किए तो मैं वेट कर रहा हूं, लाइक कर लीजिए, मैं तब तक रुका हूं। मुझे पता है आप लोगों ने लाइक कर लिया होगा क्योंकि आप लोग के लाइक के बिना ये वीडियो अधूरा है। तो thank you so much, आप लोग ने लाइक कर लिया उसके लिए। तो चलिए अब मैं आप लोग को आगे का वीडियो बताता हूं। सबसे पहले तो हम लोग यूज करेंगे Smoothing Hair पर। जी हाँ, जब आप लोग स्मूथनिंग कराते हो तो उसे मेंटेन करने के लिए आप लोग को सीरम अप्लाई करना बहुत ज्यादा जरूरी है। अब इसे यूज कैसे करना है, आप लोग जब भी वॉश करोगे, जैसे स्मूथनिंग हो गई उसके बाद आप लोग को होम केयर के लिए जब भी वॉश करना है, शैम्पू कंडीशनर से वॉश कर लिए, उसके बाद आप लोग को जब थोड़े गीले बाल रहे हैं तभी आप लोग को सीरम लगाना है। क्यों? क्योंकि हम लोग जब शैम्पू कंडीशनर करने का जब गीले बाल रहते हैं तो थोड़े से टैंगल रहते हैं, तो हम बालों का अगर कोम करेंगे तो हेयर्स हमारे टूटेंगे, ब्रेक होंगे, तो इसीलिए आप लोग को सीरम लगाना है। और सीरम लगाने का जब आप लोग कोम करोगे गीले बालों में थोड़े से, मतलब टॉवल ड्राई करने के बाद जब गीले रहेंगे तब तब आप लोग देखो कि आपका कोम बहुत ही आसानी से एकदम टैंगल फ्री होएगा और हमारे हेयर्स आसानी से हम लोग कंघी कर सकते हैं। तो सबसे पहले Smoothing Hair पर हम लोग गीले बाल में करेंगे और उसके बाद में जब बाल सूख जाए और जैसे कि आप लोगों को कहीं बाहर जाना है, हेयर बहुत ड्राई दिख रहे हैं, Smoothing हेयर्स हो या फिर नॉर्मल हेयर, कैसे भी हेयर्स हो, अगर ड्राई हेयर्स दिख रहे हैं, थोड़ा सा शाइनी लुक चाहिए, ऑयल लगा लोगे तो एकदम चिपचिपा लुक हो जाएगा। तो हम लोग उसके लिए सीरम यूज करते हैं। सीरम आप लोगों को फिर से बता दूं, रूट में नहीं लगाना है, आप लोग को सिर्फ लेंथ में लगाना है। फिर अगर आप लोग ने ब्लो ड्राई कर दिया है, ब्लो ड्राई एकदम ज्यादा कोई ब्लो ड्राई करता है जिसे हमेशा बाल सेट करने की आदत है, तो उसके लिए भी सीरम काफी बेस्ट है। ब्लो ड्राई कर लिए और फिर उसके बाद में आप लोग सीरम को अप्लाई कर लिए। या फिर आप लोग ने कलर कराया है, हाईलाइट्स कराया है, ग्लोबल हेयर कलर कराया, किसी भी टाइप का अगर ट्रीटमेंट कराया है, कैरेटीन, नैनोप्लास्टिया, बोटोक्स या फिर स्मूथनिंग, कोई भी टाइप के ट्रीटमेंट में आप लोग को सीरम यूज करना ही पड़ता है, क्योंकि उसको मेंटेन रखना है तो सीरम यूज करना ही पड़ेगा। तो सीरम इसीलिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
तो ये देखिए, आप लोग देख सकते हो कि जो मैं सीरम यूज़ करता हूँ वो ये स्ट्रिक्स का है। इसमें गोल्ड में भी आता है और ब्लू में भी आता है। गोल्ड में और ब्लू में ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं है, दोनों का रिजल्ट सेम है, बट इसका रिजल्ट मुझे कुछ ज़्यादा ही अच्छा लगता है। इसका काफ़ी ज़्यादा अच्छा शाइन आता है और क्वान्टिटी में आप लोग देखोगे तो काफ़ी अच्छा स्ट्रिक्स में मिलता है बाकी और ब्रांड से। तो चलिए।
तो दोस्तों यही सब सीरम के बारे में डाउट्स जो कि आप लोग के थे, बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे थे तो मैंने क्लियर कर दिया। अगर और भी कोई डाउट्स है सीरम से लेकर तो आप लोग मुझे कमेंट्स करिए, या फिर और किसी भी प्रोडक्ट्स के बारे में आप लोग को नॉलेज चाहिए तो कमेंट्स करिए, मैं आप लोग के लिए वीडियो लाता रहूंगा। और मेरा Instagram आईडी है हेयर स्टाइलिस्ट रोहित, उस पर जाइए, उसे फॉलो जरूर करना। दोस्तों अभी तक यहां तक वीडियो तक आ गए और लाइक नहीं किया तो दोस्तों प्लीज जल्दी से लाइक कर लीजिए, क्योंकि काफी ज्यादा नॉलेजेबल वीडियो था ये। इसी तरह मैं आप लोग के लिए नए नए वीडियो लाता रहूंगा, आप लोग भी अपना प्यार बनाए रखिए। इसी तरह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.